Hi everyone, welcome to JR College YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों, बहुत दिनों से जो चीज आप लोग डिमांड कर रहे थे तो वो फाइनली मैं लेकर आ गया हूं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Strategy Video की। जी हाँ दोस्तों, काफी दिनों से मुझे कुछ कमेंट्स आ रहे थे एंड मैंने देखा कुछ मैसेजेस भी मुझे आए हुए मेरे Instagram प्रोफाइल के ऊपर, और उनका कहना एक ही था कि सर यार 12वीं के एग्जाम्स काफी नजदीक आ चुके हैं, जो बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं 2024 में, तो उसके लिए सर एक प्लीज एक Strategy Video बना दो, क्योंकि पढ़ाई में काफी ज्यादा दिक्कत आ रही है, टाइम टेबल मैनेज नहीं हो रहा है, कौन सा सब्जेक्ट कैसे पढ़ा जाए, किस प्रकार से फोकस किया जाए, कैलकुलेशन करने हमें नहीं जम रहा है कि यार कितने दिन बचे हैं, कितने दिन से हम लोग कितने दिन डिवाइड कर रहे हैं, कितना टाइम हम एक सब्जेक्ट पे दें। तो दोस्तों अगर ये सभी सवाल भी अगर आपके मन में चल रहे होंगे ना, तो ट्रस्ट मी ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगा आपके लिए। ये इतना ज्यादा इफेक्टिव होगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसा स्ट्रैटेजी मिल सकता है, और ऐसा स्ट्रैटेजी अगर आप फॉलो कर लोगे तो डेफिनेटली जो भी कठिनाइयां आपके मन में चल रही है ये सभी चीज दूर हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो यार थोड़ा सा माफी मांगना चाहूंगा कि मैं थोड़ा सा लेट हो गया, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो में बताया था कि मैं लगभग 10 से 15 दिनों से मैं अपने शहर यानी महाराष्ट्र में नहीं अवेलेबल था, मैं अपने नेटिव प्लेस गया हुआ था due to some family reason and उसके वजह से मैं नहीं आ पाया यहाँ पे। लेकिन जस्ट 2 या 3 दिन पहले ही मैं यहाँ पे पहुँचा हूँ अपने महाराष्ट्र स्टेट, अपने बोईसर शहर में, और आप लोग के लिए वीडियोस रिकॉर्ड करना मैंने स्टार्ट कर दिया। तो हाल ही में मैंने जब रिसर्च किया कि बच्चों का डिमांड क्या आ रहा है, तो सबसे ज़्यादा जो डिमांड था 12वीं के बच्चों के लिए वो था strategy video for your board exam. तो आज का जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये एक ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए Strategy Video का, लेकिन आज का जो वीडियो है ये होने वाला है साइंस स्ट्रीम के लिए। अब कॉमर्स के बच्चे कमेंट करेंगे ऑब्वियसली कि सर हमें भी चाहिए, तो यार टेंशन की कोई बात नहीं है, 12वीं का ये साइंस का वीडियो जा रहा है साइंस स्ट्रीम के लिए, वैसे ही 12वीं के लिए कॉमर्स स्ट्रीम के लिए एक बेहतरीन Strategy Video भी बहुत जल्दी मैं बनाऊंगा। टेंथ के बच्चे अगर मुझे ये देख रहे हैं तो टेंथ के बच्चों को भी अपने आ, समय के हिसाब से आपको मिल रहा होगा Strategy Video. प्लीज अपने मेन चैनल जो कि Jrtutorials है वहां पे अप टू टेंथ तक का कंटेंट आता है, तो वहां पे आप चेकआउट जरूर से कीजिएगा। jr college स्पेशली हमने कॉलेज के लिए बनाया इलेवंथ एंड ट्वेल्थ के लिए, तो यहाँ पे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए Strategy Video आ रहा होगा और इलेवंथ के लिए भी बहुत जल्दी आपको देखने मिल जाएगा इसी चैनल पे। तो प्लीज अपने छोटे बड़े भाई बहन सभी रिलेटिव्स को इन्फॉर्म करते रहना जो जो चीज मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। सभी के लिए Strategy Video आएंगे। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 12वीं के बच्चों के बारे में, साइंस स्ट्रीम के बच्चों के बारे में। तो सबसे पहले जो बच्चे मुझे पहली बार देख रहे हैं, जो पहली बार मेरा शक्ल देख रहे हैं, तो यार मैं बताना चाहूंगा कि मैं कौन हूं। तो obviously I am the founder of Jrtutorials channel. आपने मुझे Jrtutorials पे देखा होगा। तो Jrtutorials को हमने पिछले 3 साल से रन कर रहे हैं हम लोग, और लगभग लॉकडाउन के टाइम हमने इस Jrtutorials को चालू किया था। 3 साल सक्सेसफुली हो गए और हमारे Jrtutorials पे लगभग 1.5 मिलियन यानी 15 लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स प्रेजेंट है। और फिर हमने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के कैटेगरी को सेपरेट किया और ये चैनल क्रिएट किया आज से लगभग छः या सात महीने पहले, सिर्फ और सिर्फ 2023 के लगभग मई के आसपास, मई जून के आसपास हमने इस चैनल को स्टार्ट किया है और लगभग छः सात महीने में ही हमने इस चैनल को अभी तक जो मैं वीडियो बना रहा हूँ जिस दिन, उस दिन लगभग 1.11 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। तो all thanks to you for supporting us in this channel also. लेकिन इस चैनल को हमें और ऊंचाइयों पे लेके जाना है, इस चैनल को हम लोग को एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लेवल पे भी लेके जाना है, चाहे वो जेई हो, नीट हो या फिर सीईटी हो। तो जैसे ही बारहवीं का एग्जाम्स खत्म होगा, हम जेई के लिए या फिर नीट, एनईटी और सीईटी के लिए आप लोग के लिए बहुत सारे वीडियोस हम लाने की कोशिश करेंगे, जो कि एक क्रैश टाइप का होगा, कैश कोर्स टाइप का, तो आपके लिए मिलेगा। लेकिन अभी फिलहाल में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपके सामने है, जो कि आपका बोर्ड एग्जाम। तो बोर्ड एग्जाम काफी कम समय बच गया है बोर्ड एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए, तो आपको हो सकता है कुछ स्ट्रैटेजीज एंड कुछ लाइक स्टेयर्स की जरूरत पड़े, तो वो जो चीजें हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है। तो मैंने जैसे बताया कि मैं राहुल जायसवाल और मेरे को लगभग एट प्लस ईयर का एक्सपीरियंस है एंड मैं ऑलरेडी टीच कर चुका हूँ डिप्लोमा इंजीनियरिंग तक के लेवल के स्टूडेंट्स को, एक बहुत अच्छे कॉलेज में डिप्लोमा इंजीनियरिंग को पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। अगर आप मुझसे पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो मुझे Instagram पर आप फॉलो कर सकते हो, ये मेरा पर्सनल अकाउंट है, मेरा ऑफिशियल Instagram का अकाउंट, एंड साथ ही में हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे और भी बहुत सारे कंटेंट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले ये बताना चाहूंगा कि आज के इस वीडियो में आप लोग को मिलने क्या वाला है, कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स, डिस्कशंस क्या करेंगे हम इस वीडियो में, तो सभी चीज बताऊंगा बारी बारी से। तो सबसे पहले आपको ये चीज जानना पड़ेगा कि अभी जो ये वीडियो मैं बना रहा हूं, इस महीने की अगर मैं बात करूं तो यह है दिसंबर, दिसंबर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और जिस दिन आपको यह वीडियो मिल रहा होगा वो है थर्टीन दिसंबर, यानी तेरह दिसंबर का दिन है। अगर आप नॉर्मल सा भी कैलकुलेशन करोगे तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी और फरवरी के इक्कीस तारीख से ही आपके बारहवीं का बोर्ड एग्जाम शुरू हो रहा है। मतलब गिन के यार देखो, अगर हम कैलकुलेशन करें तो आधा दिसंबर और आधा फरवरी एक महीना हुआ और जनवरी का पूरा दो महीना, मतलब सिर्फ और सिर्फ दो महीना आपके पास है, लगभग अप्रोक्सीमेटली टू मंथ्स आपके पास है। और यही दो महीने में आपको पूरा अपना सिलेबस पढ़ के कंप्लीट करना है, याद करना है, फोकस करना है, कंसेप्ट क्लियर करना है और साथ ही में रिवीजन भी करना है। और इसमें से कोई भी एक चीज भी अगर इधर उधर हो जाती है तो पूरा का पूरा चीज गड़बड़ हो जाएगा एंड आप लोग का मनचाहा परसेंटेज जो आप स्कोर करना चाहते हो बारहवीं में वो नहीं आ पाएगा। कुछ बच्चे ऐसे भी बोलते हैं कि सर बारहवीं में परसेंटेज स्कोर करके क्या ही मिलेगा, वैसे भी हमें कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी करनी होती है, अगर मुझे इंजीनियरिंग में जाना है तो हम सीईटी या फिर जेईई देते हैं, मेडिकल में जाना है तो नीट देते हैं, अदरवाइज हम प्लेन बीएससी या फिर वो कुछ कर लेते हैं। तो उसमें बारहवीं का परसेंट इतना मैटर तो करता नहीं है। लेकिन अगेन मैं एक चीज बोलूंगा कि अगर आप मान लो बारहवीं में पचास परसेंट निकाल रहे हो तो क्या लगता है आपको जेईई या फिर नीट या फिर जेई एग्जाम आपके अच्छे जाएंगे? बिल्कुल नहीं जाएंगे, क्योंकि अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होता तो आप बारहवीं के बोर्ड एग्जाम में भी तो अच्छा निकालते। तो कहने का मतलब यह है कि जितना ज्यादा आप पढ़ाई करोगे बारहवीं के board exam point of view, उतना अच्छा आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम भी जाएगा, क्योंकि जो पढ़ा हुआ चीज आप पढ़ रहे हो बारहवीं के बोर्ड्स के लिए, भले थोड़ा थेरोटिकल वे में ज्यादा पढ़ रहे हो, चीजों को याद और रट्टा ज्यादा लगा रहे हो, लेकिन फिर भी वो चीज आपको काम आएगा आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम से। भले ही वहां पे एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन फिर भी वो चीज आपके लिए हेल्पफुल रहेगा।
तो अपने आप पे भरोसा रखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे यहाँ पे अगेन एक चीज बोल रहा हूं कि सबसे पहला काम आपका क्या करना है, आप लोग का अपना सिलेबस कंप्लीशन, यानी कि जो पहला फोकस आपके पास होना चाहिए वो है आपका खुद का सिलेबस कंप्लीट करना। लगभग दिसंबर का टाइम, जैसे मैंने बोला थर्टीन दिसंबर को ये वीडियो मिल रहा होगा, तो लगभग दिसंबर एंडिंग होते होते या फिर जनवरी के स्टार्टिंग तक मैं आपको बताऊंगा कि कभी कैसा प्लानिंग करना है आप लोग को। यानी कि अब आपको ये समय आ चुका है कि आपका पूरा का पूरा entire syllabus of the subjects physics, chemistry, maths, biology, जो मेन चारों सब्जेक्ट है, अगर आपने चारों लिया होगा, अगर आपने सिर्फ पीसीएम लिया होगा तो अलग बात है, पीसीबी लिया होगा तो अलग बात है, वोकेशनल, बायफोकल जो भी होगा आप लोग का वो आप लोग पढ़ोगे। मतलब मेन चीज क्या है कि आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए, तभी तो आप रिवाइज कर पाओगे उस चीज को और तभी तो आप बोर्ड एग्जाम लिख पाओगे, करेक्ट है। तो मेन चीज आपको सिलेबस फोकस करना है कंप्लीशन पे, और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग ये भी है कि आपका खुद के ऊपर कमिटमेंट होना चाहिए, खुद के ऊपर एक विश्वास होना चाहिए। जब तक आपका कमिटमेंट और ट्रस्ट आपके साथ नहीं रहेगा, कहीं ना कहीं आपका विश्वास डगमगा जाएगा और आप उस लेवल का पढ़ाई नहीं कर पाओगे। अक्सर मैंने ये बच्चों को देखा है कि वो बोलते हैं कि सर हमारा तो जिंदगी में भी साठ परसेंट आया नहीं है, तो अस्सी नब्बे का तो हम सोचते भी नहीं है, पासिंग मार्क्स आ जाए बारहवीं में वही हमारे लिए बड़ी बात है। तो ये अप्रोच जो आप लोग कर रहे हो, यही सबसे पहली बात तो गलत अप्रोच है। अगर मैं सोचूंगा कि मेरे को पचास परसेंट से ज्यादा मिलेंगे ही नहीं, तो लाइफ टाइम में कभी मैं पचास परसेंट से ज्यादा नहीं निकाल पाऊंगा, क्योंकि मेरा जो अप्रोच है, जो उस सिचुएशन को टैकल करने का जो तरीका है वो कैजुअल है। <laughs> बोलते हैं ना ये तेरा ये तरीका कैजुअल है <laughs> तो वो कैजुअल है। तो अगर आप कैजुअली बिहेव करोगे तो आपके मार्क्स भी कैजुअल आएंगे, लेकिन आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिहेव करोगे, एबनॉर्मल बिहेव करोगे, नहीं भैया इस बार तो अस्सी निकालना है, नब्बे निकालना है, तो आप अस्सी और नब्बे के लिए टारगेट कर रहे हो तो हो सकता है सत्तर सेवेंटी फाइव के आसपास आ जाए, जो कि बहुत खराब नहीं है। मुझे खुद को सिक्सटी सेवन मिले थे यार बोर्ड एग्जाम में, बारहवीं के 2013-14 की मैं बात कर रहा हूं, मुझे सिक्सटी सेवन परसेंट मिले थे। स्टिल मेरे पूरे डिवीजन का, जो पूरा कॉलेज होता है उसमें अलग अलग डिवीजन्स होते हैं, बारहवीं, twelfth A, twelfth B, twelfth C, तो मैं सी डिवीजन में था, ट्वेल्थ सी में मुझे सिक्सटी सेवन परसेंट मिले थे, फिर भी मैं पूरे के पूरे अस्सी बच्चों में से टॉपर था, फर्स्ट रैंकर था मैं, फर्स्ट रैंकर। सोचो, इमेजिन करो, the toughness level at that time was the बहुत ज्यादा, मतलब मैं क्या बोलूं, इस आज मैं आप लोग को देखता हूं, आप लोग के सिलेबस को देखता हूं, तो यार कहीं कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें जो है वो ईजी है, सिलेबस कम है, रिड्यूस है। हमारे टाइम बहुत ज्यादा था, पेपर्स बनते थे बहुत नेक्स्ट लेवल के बनते थे, ठीक है, टफनेस लेवल जाता था, लेकिन आपको बहुत सारी सुविधाएं मिल गई है, बहुत सारी चीजें हैं, तो आप लोग इसका फायदा उठा सकते हो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि कंपेयर कर रहा हूं, मैं मैं कंपेयर नहीं कर रहा हूं, बट मैं ये बोल रहा हूं कि यार सत्तर परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट भी बुरा नहीं होता। अगर आप उतने परसेंट भी ला रहे हो तो भी आप काबिल बन सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बड़े परसेंटेज के ऊपर भागोगे नहीं। अस्सी नब्बे का टारगेट करोगे तभी तो यार सेवेंटी फाइव एटी आएगा ना। तो ये चीज आपको मैं सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो अपने आप पे भरोसा रखो। अगर हम बात करें मैक्सिमम एफर्ट्स आपको डालना है, अगर आप दसवीं के बोर्ड एग्जाम के मेंबर हो, बारहवीं के हो, दोनों के लिए बता रहा हूँ। वैसे ये पूरा स्ट्रैटेजी बारहवीं साइंस के ऊपर ही है, लेकिन फिर भी अगर आपके कोई छोटे भाई बहन हो तो उनको जरूर से रिकमेंड कर देना कि टेंथ का भी Strategy Video Jrtutorials पे आ रहा होगा या फिर आ चुका होगा, तो प्लीज चेकआउट कर लेना, ठीक है। तो बारहवीं की अगर हम बात करें बोर्ड एग्जाम की, तो 21 फरवरी के दिन शुरू हो रहा है 12वीं का बोर्ड एग्जाम 2024 में। तो मतलब आज से अगर मैं काउंट करूं लगभग 70 दिन बच जाते हैं, लगभग 70 days are with you to prepare for your 12th board exam. मैं बात कर रहा हूं साइंस स्ट्रीम के लिए, वैसे कॉमर्स स्ट्रीम के लिए भी सेम ही दिन बचेंगे, लेकिन कॉमर्स का स्ट्रैटेजी थोड़ा अलग होगा साइंस से। मैं बहुत जल्दी बना दूंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना जो भी बच्चे मुझे देख रहे होंगे, ठीक है। और 10वीं के लिए सिर्फ 79 दिन है, तो अपने छोटे भाई बहन जो 10वीं में होंगे उनको भी इन्फॉर्म कर देना, भैया अब मजाक मस्ती बहुत हो गया, अब सीरियस होने का टाइम आ चुका है। तो एक डायलॉग है जो हमेशा से मैं बोलता हूं, 12वीं के बच्चों ध्यान से सुनना, अब समय आ गया है अंडरग्राउंड होने का। जी हाँ दोस्तों, अगर अभी आप फोकस नहीं करोगे चीजों के ऊपर तो कहीं ना कहीं जो मोमेंट है वो जो आपने सपना देखा है वो अचीव नहीं हो पाएगा। तो आपको अपने आप पे कंसंट्रेशन के साथ भरोसा रखना है। अब आते हैं स्ट्रैटेजी पे। तो सबसे पहले 12वीं की बोर्ड एग्जाम की बात करूं जो 2023-24 में होने वाला है, जैसा मैंने बोला कि जैसे एक टाइमर होता है, टिक टिक 10, टिक टिक 9, 8, 7, 6, 5, वैसे हमारे पास दिन बचे हुए हैं सिर्फ और सिर्फ 70 दिन। जैसे मैंने बताया आपको 70 डेज कैसे बचे हैं वो भी देख लो। दिसंबर चल रहा है, 13 तारीख को वीडियो मिल रहा होगा, मतलब आज से अगर काउंट करोगे तो दिसंबर में सिर्फ 19 दिन है, जनवरी में आपका पूरा 31 दिन है और फरवरी 21 तारीख को एग्जाम है, मतलब 20 दिन है। तो कुल मिलाओगे तो 70 डेज बच रहे हैं। और 70 डे में से सिर्फ और सिर्फ 70 का 70 दिन आप पढ़ाई तो नहीं करोगे, 70 दिन में से आप पढ़ने के बाद उसको रिवीजन भी करोगे, क्योंकि जैसा मैंने आपको हमेशा बोला है, कितना भी अच्छा कोई पढ़ने वाला बच्चा हो, कितना भी अच्छे से आपने पढ़ाई किया होगा, अगर उन सब्जेक्ट्स को, उन चैप्टर्स को, उन टॉपिक्स को अगर आप रिवाइज नहीं करोगे तो एग्जाम में कुछ याद नहीं आता। ये एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, बहुत कम याद आता है। तो इसके लिए हमने 70 दिन में से लगभग 30 डेज, मतलब एक महीना पूरा, बहुत ज्यादा नहीं होता एक महीना, बहुत कम होता है, तो सिर्फ 30 डेज हमने 70 में से माइनस कर दिया, तो आपके पास सिर्फ 40 दिन है। अब ये 40 दिन में ही आपको पूरा अपना पढ़ाई करके कंप्लीट करना है, सिलेबस करके कंप्लीट करके रखना है दोस्तों। और ये बहुत चैलेंजिंग जॉब है आप सभी के लिए, क्योंकि अगर ये पड़ाव, ये जो पहला पड़ाव है, अगर आप पार कर लोगे तो आपका जो लाइफ है वो बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा। मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है, बार ग्यारहवीं में बिल्कुल सीरियस नहीं थे, 12वीं में आया तब तक रियलाइज, 12वीं दिसंबर जनवरी आ गया तब तक रियलाइज हुआ कि यार मैंने तो कुछ पढ़ा नहीं है। लास्ट लास्ट में जितना पढ़ के हुआ, 12वीं में जस्ट पास हुए, M S T, C T, J double E, NEET में किसी में भी एग्जाम में क्लियर नहीं कर पाए, नॉर्मल सा बी एस सी कर लिए, प्लेन बी एस सी कर लिए, बी एस सी I T कर लिए और नॉर्मल सा जॉब कर रहे। बहुत सारे लोग को देखा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग को देखा है मैंने जिन्होंने ग्यारहवीं तो चलो ठीक है कैजुअल जाता है सबका, ग्यारहवीं में भी मेहनत किया, बारहवीं में नेक्स्ट लेवल का मेहनत किया, अच्छे परसेंटेज भी निकाले, सीईटी और जेडब्ल्यू जैसे एग्जाम में अच्छे मार्क्स भी निकाले और उस मार्क्स के बदौलत अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिले। अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन जब मिलता है तो लोग भी वैसे आते हैं, प्रोफेसर्स वैसे होते हैं, अच्छे होते हैं और हमें ये चीज सिखाते हैं वो लोग कि लाइफ को कैसे डील करना है। जैसे मैं खुद एक इंजीनियर हूं, जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ रहा था, फर्स्ट ईयर कैजुअल गया क्योंकि फर्स्ट ईयर में थोड़ा सा चिल रहता है, लेकिन सेकंड थर्ड ईयर जब हम जाते हैं तो हमें रियलाइज होता है कि ये हमारा करियर है। जब हम इंजीनियरिंग पढ़ रहे होते हैं या फिर कोई भी प्रोफेशनल चीजें, आप मेडिकल में जाओगे, आप मान लो कोई बड़े हॉस्पिटल में आप पढ़ रहे हो, ठीक है ना, मेडिकल इंस्टीट्यूट में आप पढ़ रहे हो, माफ करना, तो उसमें अगर आप जा रहे हो तो आपको एक रियलाइज होगा आसपास के बच्चे, कंपटीशन, आसपास का करियर, कैसा माहौल चल रहा है, क्या आपका पैकेज हो सकता है। तो जब आप चार साल के बाद इंजीनियर बन के निकलोगे, डॉक्टर बन के पांच साल के बाद निकलोगे, तो आपको पता होना चाहिए कि आपका एक जो पैकेज लगेगा वो कितना लगेगा। तो जो अच्छे कॉलेजेस से पढ़ाई करेंगे, क्योंकि अच्छे कॉलेजेस उनको ही मिलेगा जिन्होंने जेईई या फिर बोर्ड्स में अच्छे मार्क्स स्कोर किए होंगे, करेक्ट है। तो अच्छे मार्क्स स्कोर करना तो कहीं वेस्ट नहीं होता। जैसे कि आप बोलते होंगे सर पढ़ाई वढ़ाई कुछ नहीं, कुछ बच्चे ऐसे आते हैं बोलते हैं कि बिजनेस कर लो, बीस साल की उम्र में बिजनेस चालू कर दो, चालीस साल तक होते होते आप करोड़पति बन जाओगे। होते हैं यार, दस में से दो लोग हो सकते हैं, तीन लोग हो सकते हैं, लेकिन दस के दस लोग नहीं हो सकते। लेकिन दस में से जो पढ़ाई करता है ना, तो दस में से नौ लोग तो सक्सेसफुल बोलेंगे जिन्होंने अच्छे मार्क्स निकाले और अच्छे परसेंटेज निकाले, क्योंकि उनका सिलेक्शन उन अच्छे कॉलेजेस में होगा जो आपको लाइफ लेसन सिखाएंगे, जो आपको रियलिटी सिखाएंगे, जो आपको बहुत ही ऐसी चीजें सिखाएंगे, और वो कॉलेजेस में प्लेसमेंट्स आएंगे और प्लेसमेंट्स भी अच्छे अच्छे कंपनी के आएंगे। तो सोच लेना कि आपका स्टार्टिंग पैकेज बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख एनुअली आपको होगा। और यही चीज के लिए तो हम पढ़ाई करते हैं। बचपन में हमें यही चीज सिखाया जाता है ना कि बेटा पढ़ाई कर, पढ़ाई कर, क्यों पढ़ाई कर? अरे बेटा अच्छी पढ़ाई करोगे तो अच्छी नौकरी मिलेगी, अच्छी नौकरी मिलेगी तो अच्छी छोकरी मिलेगी, है कि नहीं? और सेम वाइसे वर्षा कर दो लड़कियों के लिए भी उल्टा, कि अच्छी पढ़ाई करके अच्छी नौकरी नहीं भी हासिल होती है, लेकिन अच्छा पढ़ा लिखा करियर रहेगा आपका, तो जो लड़के वाले जब देखने आते हैं लड़की को तो यार एक प्रोफाइल बिल्डअप होता है। और कहीं ना कहीं जब लड़का लड़की को सिलेक्ट करता है तो ये भी एक फैक्टर माना जाता है हमारे इंडियन कल्चर में, तो ये होता है कि लड़की पढ़ी लिखी होनी चाहिए, ठीक है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। और मैं ओवरऑल चीजें बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ पढ़ाई की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, मैं हर एक चीज बोल रहा हूँ। और ये शायद जो समझदार लोग हैं ना वो मेरी बात समझ पा रहे होंगे, करेक्ट है कि नहीं? चलो, तो जैसे कि मैंने बोला कि आपके पास सिर्फ सत्तर दिन है, तो टी माइनस सेवेंटी मतलब टाइम के हिसाब से सत्तर दिन माइनस होता जाएगा, T minus seventy, sixty nine, sixty eight, sixty five, sixty four, ऐसे करते करते नीचे जा रहा है, ठीक है। तो लास्ट थर्टी डेज हमने रिवीजन के लिए रखा है। अब मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि पिछले साल दो हज़ार तेईस में जब बोर्ड एग्जाम हो रहा था बारहवीं का, तो हमने एक परिचय बैच लॉन्च किया था। परिचय बैच क्या था, एक लाइव रिविजन था। लेकिन लास्ट ईयर हमारा ट्वेल्थ का जो फेज था वो उतना लेवल का नहीं गया, लेकिन इस बार हम लोग उसको ओवरकम करेंगे, इसलिए हमने चैनल भी सेपरेट कर दिया। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा jr college सेपरेटेड हो गया। पहले Jrtutorials पे हम लोग दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं सब पढ़ाते थे, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, लेकिन हमने अभी Jrtutorial को सिर्फ टेंथ तक रखा है और उसमें ऑलरेडी इलेवंथ एंड ट्वेल्थ के वीडियोस है जो पहले से बने हुए, लेकिन jr college को हमने सेपरेट करते ग्यारहवीं और बारहवीं करके अलग से सेपरेट कर दिया, ताकि हम लोग बोल सकते हैं ना अलग अलग तरीके से पढ़ाए, क्लैशेस ना हो टाइमिंग्स में, अलग अलग स्टैंडर्ड्स के बीच में, इसलिए हमने सेपरेट किया। तो jr college पे इस साल यानी कि दो हज़ार चौबीस में ही आपके बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने के पहले हम लगातार थर्टी डेज आपके लिए लाइव रिवीजन करने वाले हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स हो, बायोलॉजी हो, या फिर कुछ इंग्लिश, हिंदी, मराठी, अगर जो भी आपका सब्जेक्ट होगा उसके ग्रामर के पार्ट्स। तो ये बहुत सारी चीजें मिलेगी। तो उस बैच का नाम याद रख लेना, परिचय बैच। पिछले साल परिचय बैच था, तो इस बार सेकेंड वर्जन आ रहा है, परिचय बैच 2.0। जी हाँ दोस्तों, मैं चाहता हूं आप अपने सभी दोस्तों को जो भी मुझे फॉलो करता है या फिर फॉलो करना चाहता है, इस jr college को फॉलो करना चाहते हैं, तो प्लीज अपने दोस्तों को शेयर करके बताना कि लगभग जनवरी 20 तारीख या फिर उसके पहले से ही हम पूरी कोशिश करेंगे कि लगातार एक महीना आप लोगों को हम लाइव रिवीजन दें। पिछले साल बच्चे ने उतना रिस्पॉन्स नहीं दिया तो हमने 10 दस या बारह दिन चलाया, फिर हमने मजबूरी में क्लोज करना पड़ा। लेकिन मैं नहीं चाहता इस साल वही चीज़ हो वापस से। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़े, क्योंकि लाइव करने के लिए आपको पता ही है एक्सपेंसेस बहुत जाते हैं, साथ ही में हमारे जो टीचर्स हैं वो भी आते हैं। तो अब हर एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के एक्सपर्ट्स हम हायर करेंगे, हमारे टीचर्स अवेलेबल है आपके लिए अलग अलग सब्जेक्ट्स पढ़ाने के लिए। तो लाइव रिवीजन के लिए बहुत सारे लोग जुड़ना बहुत ज़रूरी है। तो प्लीज़ अपने दोस्तों को और आप खुद भी अपने बता देना कि यार आपको जुड़ना है हमारे साथ लाइव रिवीजन में, जो कि होगा jr college पे परिचय बैच के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे तो एक चीज़ समझ में आ गया कि हमारा जो टारगेट हमको रखना है कि हमें टारगेट बड़ा रखना है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि अगर आप जितना बड़ा सोचोगे उतना आपका अच्छा होगा। आप 90 सोचोगे तो 80 आएगा, 80 सोचोगे तो 60 आएगा, ठीक है ना, 70 आएगा। लेकिन अगर टारगेट ही चालीस पचास है तो शायद पास भी नहीं हो पाओगे, तो ऐसा हाल है। तो आपको टारगेट हमेशा आपका बड़ा रखना है, at least target for 90 to 95 percent। मुझे पता है बहुत बड़ी चीज़ है बारहवीं में नब्बे परसेंट लाना, लेकिन फिर भी लाने वाले लोग लाते हैं और ये मैं प्रैक्टिकली पॉसिबल है, हो सकता है, तो जरूर से इसके ऊपर फोकस करना, ठीक है। एंड जैसा मैंने बताया कि आपके पास सिर्फ 40 दिन है पढ़ाई करने के लिए, सिर्फ 40 दिन है अब से। ये जो वीडियो जिस दिन आपको मिल रहा होगा, ठीक है, जो थर्टीन तारीख का दिन है, उस दिन से आप लोग को सिर्फ 40 दिन मिल रहे हैं आपके पूरा सिलेबस पढ़ के कंप्लीट करने में, और उसके बाद जो 30 दिन है वो आपके पास है रिवीजन करने के लिए। तो देख लो कितना क्रूशियल होने वाला है ये सब चीजें, ठीक है। तो चलो, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बारहवीं के स्ट्रैटेजी को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया। यहां से जो बच्चा अब तक वीडियो नहीं देखा होगा ना, इसके इसके पहले तक देख के और यहाँ पे छोड़ के चला गया होगा, वो बहुत सारी चीजें मिस कर देगा, क्योंकि वो लोग ने सोच रहा होगा कि यही सब चीज मैंने बताया, लेकिन असली Strategy Video, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूं, इसके पीछे का जो असली मकसद है वो तो अब शुरू हो रहा है। यानी जो स्ट्रैटेजी है वो यहां से शुरू हो रहा है। हमने स्ट्रैटेजी को दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है। ये है फेज वन, देख रहे हो कहां लिखा है फेज वन, फेज वन है, उसके बाद आएगा फेज टू। तो फेज वन जैसे मैंने बोला कि इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको याद करना है, ओनली स्टडी फेज, जो कि आपका पूरा फोकस, जो मेन फोकस रहेगा वो आपके सिलेबस कंप्लीशन पे रहेगा। तो फेज वन में आपका जो दिसंबर में उन्नीस दिन है और जनवरी में जो बीस दिन है, ठीक है, बीस दिन में क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि बीस तारीख के बाद से हम लोग लाइव रिवीजन करेंगे और आप लोग भी हमारे साथ रिवीजन करोगे। तो 20 प्लस उन्नीस थर्टी नाइन होता है, लेकिन हम लोग अप्रोक्सीमेशन में 40 डेज कैलकुलेट करके चलते हैं, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ 40 दिन है चीजों को पढ़ने के लिए, मतलब चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स हो, बायोलॉजी हो, ये चारों सब्जेक्ट का पूरा सिलेबस एटलीस्ट नब्बे परसेंट हम लोग, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आप हंड्रेड परसेंट चीजें पढ़ के जाओ, it is not practically possible thing कि कोई भी इंसान हंड्रेड परसेंट सब चीजें पढ़ ले। अगर वो बहुत पहले से पढ़ते आ रहा होगा, मतलब जब से आपका बारहवीं शुरू हुआ है लगभग मई जून से, तब से पढ़ते आ रहा होगा, तो शायद उसका हंड्रेड परसेंट पढ़ के हो जाएगा। लेकिन कोई बच्चा अगर लेट चालू किया तो उसका पढ़ना नामुमकिन के बराबर है। लेकिन फिर भी एटी टू नाइन्टी परसेंट अगर आप पढ़ लेते हो तो भी आपके eighty eighty five percent easily score हो सकते हैं, ठीक है। चाहे फिजिक्स की बात करें, केमिस्ट्री की बात करें, मैथ्स बायोलॉजी की बात करें, इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट होता है और हिंदी और मराठी में से कोई एक सब्जेक्ट आपको रहता है। तो कुल मिलाओगे तो टोटल हमारे पास सब्जेक्ट कितने होते हैं, छह सब्जेक्ट होते हैं। अगर आप एक जनरल कैटेगरी के बच्चे हो, यानी कि आपने जनरल लिया हुआ है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी, इंग्लिश या फिर हिंदी और मराठी। कुछ बायफोकल वाले भी होते हैं जिन्होंने कुछ वोकेशनल चीजें ली होती है, जैसे कि कुछ इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस, मैकेनिकल मेंटेनेंस या फिर सीएस होता है आपके लिए, तो वो होगा तो सीधा सीधा यहाँ से आप लोग का जो बायोलॉजी है या फिर जो भी सब्जेक्ट है वो हट जाएगा। तो जैसा रहेगा वो आप लोग डिसाइड कर लेना कि आपके सब्जेक्ट्स कितने हैं। ये तो मैंने एक जनरल कैटेगरी के लिए डाल रखा है, लेकिन आप लोग का जो भी कैटेगरी है उसके हिसाब से आप जज कर लेना। तो टोटल मैं पकड़ के चल रहा हूँ छह सब्जेक्ट है, छह सब्जेक्ट के हिसाब से आपके पास दिन कितने, चालीस दिन। तो एक सब्जेक्ट के लिए लगभग अप्रोक्सीमेशन के साथ सात दिन मिल रहे हैं। मतलब हर सब्जेक्ट को पूरा पढ़ने के लिए, मान लो फिजिक्स है तो फिजिक्स में सोलह चैप्टर है, तो सोलह चैप्टर पढ़ने के लिए आपके पास सिर्फ सात दिन है। मतलब सोलह के सोलह चैप्टर को आपको पढ़ के कंप्लीट करना है सिर्फ और सिर्फ वन वीक के अंदर, सेवन डेज के अंदर। तो ऐसा सोचा जाए तो इट इज प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल, लेकिन yes it is practically possible अगर आप उतनी ही चीजें पढ़ोगे जितना जरूरी है, जो इंपॉर्टेंट चीजें पिछले चार पांच साल। जैसे मैं हमेशा बोलता हूं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाओ, पिछले पांच साल का पेपर उठाओ, देखो कि क्या क्या क्वेश्चंस पूछे थे, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, न्यूमेरिकल्स पूछते हैं तो किस लेवल के पूछते हैं, ठीक है, डायग्राम्स पूछते हैं, थ्योरेटिकल पूछते हैं, किस लेवल के पूछते हैं। तो पिछले पांच साल का भी क्वेश्चन पेपर उठाओगे, उसको सॉल्व करोगे तो भी आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। बट सिर्फ डिपेंडेंट उसके ऊपर नहीं रहना। जैसे मैंने बोला कि आपको बहुत सारी चीजें, अगर आप चाहते हो कि आप 80-85% निकालो तो आपको ईच एंड एवरीथिंग पढ़ना पड़ेगा, एटलीस्ट 80 टू 90% ऑफ सिलेबस आपको पढ़ के कंप्लीट करना पड़ेगा, तभी तो आप अच्छे मार्क्स निकाल पाओगे। तो ये आपको ये चीज मैं बताने के लिए ये वीडियो बना रहा हूं कि आप लोग को ये इस डायरेक्शन में भी सोचना पड़ेगा। सिर्फ ऐसा नहीं सोचना है कि यार चलो ये कर लिया वो कर लिया हो जाएगा। सात दिन है मात्र आपके पास एक सब्जेक्ट को कंप्लीट करना है and you have to complete that particular subject in that day in seven days, तब जाके आपको रिवीजन करने का एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा। और साथ ही में हम लोग और भी बहुत सारे सब्जेक्ट वाइज, जैसे कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स एंड बायोलॉजी है, उसके लिए अलग अलग स्ट्रैटेजीज आपको देने की कोशिश करेंगे। ये तो एक ओवरऑल स्ट्रैटेजी है जो आपको सोचने पे मजबूर करेगा, जो आपको टाइम कैलकुलेशन में हेल्प करेगा, जो आपको एक, एक स्ट्रैटेजी, एक टाइम टेबल बिल्डअप करने में हेल्प करेगा। ये स्ट्रैटेजी उन्हीं बच्चों के लिए। लेकिन फिजिक्स में कैसा पढ़ा जाए, बायोलॉजी में कैसा पढ़ा जाए, वो हम लोग पर्टिकुलर सब्जेक्ट के जो हमारे टीचर्स हैं उनको ला के एक अलग से Strategy Video में सब्जेक्ट वाइज देने की कोशिश करूंगा। मैथ्स के लिए मैं खुद आ जाऊंगा, नौशाद सर आएंगे, फिजिक्स के लिए संजीव सर है, बायोलॉजी के लिए अभिषेक सर है। तो वो आपको अपने एंड से भी कुछ गाइडेंस करने की कोशिश करेंगे कि यार ये सब्जेक्ट को इस तरीके से पढ़ो, ऐसे क्वेश्चन को पढ़ो, तो वो आपको हेल्प हो जाएगा। तो मैं आप लोग को एक चीज यहाँ पे बोल रहा बोलना चाहूंगा कि आप लोग को और भी इसके अलावा भी और भी वीडियोस हमारे इस चैनल jr college पे मिलेंगे, तो हमारे jr college के ऊपर बने रहना, सब्सक्राइब करके रख लो अभी तक नहीं किया हो तो, तो अपने दोस्तों को शेयर करके बताते रहो इस चैनल के बारे में, क्योंकि मुझे पता है अभी तक इस चैनल ने उतना धूम नहीं मचाया क्योंकि नया चैनल है, लगभग छह सात महीने हुए हैं, क्योंकि ये एक पार्ट था Jrtutorials का, अभी हमने सेपरेट किया है jr college को, एक चैनल अलग बना दिया है ताकि इस पे अगर हम लोग वीडियो बनाए तो अलग तरीके से बनाए और अलग तरीके से डालें। तो ये चीज आपके हाथ में है कि आप उसको ऊंचाई पे लेके जाओ, तो प्लीज शेयर करते रहना, ठीक है। ये चीज तो आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और चीज है कि जैसे मैंने बोला कि हमें हार्डकोर लर्निंग के लिए सिर्फ और सिर्फ सिलेबस कंप्लीट करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए चालीस दिन बचे, तो सब्जेक्ट वाइज डिस्ट्रीब्यूशन कैसे रहेगा? फिजिक्स अगर मैं बात करूं 16 चैप्टर है, केमिस्ट्री में 16 चैप्टर है, मैथ्स में कुल मिला के पार्ट वन में आगे सात चैप्टर है, पार्ट टू में आठ चैप्टर है, पंद्रह चैप्टर। बायोलॉजी में टोटल पंद्रह चैप्टर है। इंग्लिश मैंने चैप्टर लिखे नहीं है, लेकिन इंग्लिश में आपको कुछ अलग तरीके से पढ़ना पड़ता है, और ऑप्शनल में हिंदी और मराठी जो भी आपका सब्जेक्ट होगा जनरल वाले, बाकी सीएस वाले तो अलग कर लो, अपना IT वाले अलग कर लो, जो भी है आप लोग समझ जाओ, ठीक है। लेकिन मेन हम लोग ये चारों सब्जेक्ट ही पकड़ते हैं हमेशा, PCMB, physics, chemistry, maths and bio. तो यहां पे अगर बात करें कि हमारे पास चालीस दिन है, और चालीस दिन के हिसाब से जैसे हमने कैलकुलेशन किया यहाँ पे कि छह सब्जेक्ट के हिसाब से हमें एक सब्जेक्ट को सात दिन मिल रहा है पढ़ने के लिए, एक सब्जेक्ट को मात्र कितने दिन मिल रहे हैं, सेवन डेज मिल रहे हैं। तो सेवन डेज के हिसाब से अगर आप देखोगे, अगर मैं अगर मैं एक सब्जेक्ट को सात दिन दूंगा तो मेरा जो चालीस दिन है उसमें मेरा छह सब्जेक्ट कंप्लीट हो सकता है। लेकिन जैसे मैंने आपको बोला कि जो बड़े बड़े सब्जेक्ट्स है, जैसे फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी हो गया, ये जो मेन मेन सब्जेक्ट्स है, इसके लिए कि सिर्फ सेवन डेज इनफ है क्या? नहीं इनफ है। सिर्फ सात दिन में आप पूरे पंद्रह चैप्टर सोलह चैप्टर पढ़ना बहुत मुश्किल है। तो मैंने आपको क्या बोला कि आप यहां पे टाइम जो है वो एक्स्ट्रा ले लो। कैसे? अगर आप फिजिक्स में नौ दिन ले रहे हो तो नौ दिन में सोलह चैप्टर पढ़ना इजी है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि नौ दिन में सोलह के सोलह चैप्टर आप पढ़ लो, लेकिन नौ दिन में अगर आप एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं बात करूं, नौ दिन में यहां पे मैं लिखने की कोशिश करता हूं, अगर आप बारह चैप्टर भी पढ़ लेते हो, ठीक है, नौ दिन में आप बारह चैप्टर भी पढ़ लेते हो तो भी ये प्रैक्टिकली अचीवेबल है। नौ दिन में बारह चैप्टर मतलब एक दिन में आपको लगभग एक चैप्टर और अगले चैप्टर का थोड़ा सा आपको पढ़ना है, मतलब लगभग वन पॉइंट टू फाइव चैप्टर आपको पढ़ना है, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल है। अगर मैं इसके सिलेबस पे आऊं, जो जो फिजिक्स है हमारा, इसके सिलेबस पे अगर हम बात करें, देखो ध्यान से मैं आपको जो बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये हमारा फिजिक्स। अब ट्वेल्थ फिजिक्स, जैसे कि आप जानते हो कि जब ये Jrtutorials पे था ट्वेल्थ स्टैंडर्ड, तो संजीव सर ने भी पढ़ाया था और मैंने भी कई सारे वीडियोस आपको बना के दिए थे ट्वेल्थ फिजिक्स के। लेकिन जब इस चैनल jr college पे आया तो टोटली जो सिलेबस है संजीव सर ने ही पढ़ाया। अगर आप देखोगे तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स, बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स है, मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स है इसमें से जो Jrtutorials पे भी अवेलेबल है, jr college पे भी अवेलेबल है। अगर आप देखोगे स्टार्टिंग के बहुत सारे चैप्टर्स अगर हम बात करें, ये ये लास्ट के भी कुछ चैप्टर्स अगर हम बात करें, ठीक है ना, ये वाला हो गया, ये सब मतलब सिलेबस तो देखा जाए तो अप्रोक्सीमेटली नाइंटी परसेंट हमने पढ़ा रखा है, नाइंटी परसेंट सिलेबस आर कंप्लीटेड। ये मैं एक चीज दावे के साथ बोल सकता हूं। बहुत सारी चीजें jr college पे आपको नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि ऑलरेडी वो Jrtutorials पे अवेलेबल है और दोनों ही अपने ही चैनल है, मेरे ही चैनल है। जैसे कि आप जानते हो वो जेआर का ही चैनल है, चाहे वो Jrtutorials हो jr college हो। तो जो बच्चे अभी मुझे देख रहे हैं तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, आपको jr college पे जाना है, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है, आपको फिजिक्स के प्लेलिस्ट में आपको कई सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे, करेक्ट है। लेकिन जो चैप्टर्स नहीं है वो आपको Jrtutorials पे मिल जाएंगे, तो प्लीज चले जाना। जो लोग को नहीं पता मैं उनके लिए बता रहा हूं, Jrtutorials करके हमारा मेन चैनल है जिसपे हम लोग सभी स्टैंडर्ड को पढ़ा चुके हैं दोस्तों। jr college एक नया चैनल बना है जिसके ऊपर हम वापस से पढ़ा रहे हैं चीजों को, ठीक है। तो जो चीज नहीं मिलेगी चैप्टर्स में आप Jrtutorials पे चले जाना, वहां मिल जाएगी। अब संजीव सर ने बहुत सारी चीजें पढ़ा रखी है, लेकिन आपको एक और चीज मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, देखो सबके वेटेज भी मैंने लिख के रखे हैं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए। मान लो कि सत्तर मार्क्स का पेपर आता है आपको, करेक्ट है। अब सत्तर में से आपको एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स score करना है, मतलब थर्टी फाइव मार्क्स स्कोर करना है, तो it is very much practically possible. How can you score the thirty five marks? देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे स्टार्टिंग के चार चैप्टर, यहाँ पे 20 मार्क्स आपके बन जाते हैं। चार चैप्टर में है क्या, पहला चैप्टर रोटेशनल डायनेमिक्स अगर आप देखोगे one of the easiest chapter है। बहुत सारी चीजें ऐसी है, मतलब इसमें perpendicular axis, parallel parallel axis theorem, मतलब ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमेशा पूछी जाती है, दोनों में से एक तो पूछेगा। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड मस्त चैप्टर है। Kinetic theory of gas and radiation, ये मैं बोल सकता हूं थोड़ा सा टफ लगेगा आप लोग को, लगता है। थर्मोडायनेमिक्स इज वेरी टफ, मैं खुद बोल सकता हूं it is a tough chapter, लेकिन कोई भी चीज टफ नहीं होती, जैसा मैंने हमेशा बोला है आपको, कोई भी चीज टफ नहीं होती जब तक हम उसका कंसेप्ट नहीं समझते तब तक। तो आपको संजीव सर ने बहुत बेहतरीन तरीके से हमारे इस चैनल पे पढ़ाया हुआ है, Jrtutorials पे पढ़ाया हुआ है, ये सभी चैप्टर्स हुए हैं, तो आप उसको वीडियोस को देखो और कंसेप्ट क्लियर करके उसको याद करने में फोकस करो, उसके न्यूमेरिकल्स, उसके डेरिवेशन, उसको प्रैक्टिस करो जितना हो सके उतना, तो ये आपको चीजें इजी लगेगी। तो 20 मार्क्स तो यहीं पे बन रहे हैं आपके, 15 मार्क्स कहीं से भी निकाल सकते हैं, और मैं आपको बताना चाहूंगा, ठीक है ना। Current electricity one of the easiest chapter, magnetic material, magnetic effect field due to electric current, ये कितना इजी चैप्टर है। लास्ट का सेमीकंडक्टर देख लो, ये कितना इजी चैप्टर है, ठीक है। तो ऐसे कुछ चैप्टर्स है, इसको अगर आप सिर्फ और सिर्फ कुछ लिमिटेड चैप्टर्स को भी निकालोगे तो भी आप 50% से ज्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। बट मैं हमेशा बोलता हूं कि आपको सिर्फ 50% के लिए पढ़ना है, नहीं, आपको पढ़ना है 80 टू 90% के लिए। लेकिन जैसा मैंने आपको यहाँ पे अभी एक क्राइटेरिया भी बताया, क्या क्राइटेरिया बताया कि भैया नौ में से 9 दिन में से अगर आपका सोलह चैप्टर, सोलह चैप्टर पढ़ना नामुमकिन है तो आप 9 में से सिर्फ 12 पढ़ सकते हो। तो 12 पढ़ सकते हो मतलब कोई भी 3-4 चैप्टर इसमें से स्किप कर दो, तो इसमें से जो 3 या 4 चैप्टर आपको नहीं आता है उसको आप बॉयकॉट कर दो, यानी कि आप उसको मत पढ़ो, लेकिन बाकी जो जितने चैप्टर्स आपके हैं उसको अच्छे से पढ़ो, जितना हो सके पढ़ो। और फिर भी अगर थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम मिल जा रहा है तो बचे हुए जो 4 चैप्टर जो आपने साइड में रखे थे उसमें से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जो रिपीटेड चीजें हैं वही पढ़ो, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो इंपॉर्टेंट रिपीटेड पिछले साल जो पूछा था वही पढ़ो, हो सकता है वापस से रिपीट हो जाए। तो ये एक तरीका है आपका पढ़ने का, ठीक है। डिसाइड करो कि आपका स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स कौन से हैं, वीक चैप्टर्स कौन से, उनको हेडलाइन करो, एक पेज बनाओ ऐसा, इसको आप स्क्रीनशॉट लो या फिर प्रिंट आउट निकालो, जो भी है, अलग अलग पेजेस बनाओ, अलग अलग बुक बनाओ, उसमें सब्जेक्ट वाइज करो कि भैया ये चैप्टर मुझे पढ़ना है, ये चैप्टर मुझे पढ़ना है, तो उसके हिसाब से चीजें आओ जितना हो सके। मिनिमम 90% का अप्रोच रखोगे तो जाके 70-80% डेफिनेटली आएगी। अब 90% के हिसाब से मतलब 14 चैप्टर आपको पढ़ना चाहिए, मतलब अगर आप इसको पूरा सिलेबस का 90% पढ़ना है, 16 में से 14 चैप्टर आपको पढ़ना पड़ेगा, तो लगभग 13-14 भी पढ़ोगे तो भी आपके मार्क्स अच्छे बन सकते हैं। तो ये आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। अगला सब्जेक्ट क्या है, केमिस्ट्री। अब केमिस्ट्री में भी आप देखोगे तो 16 चैप्टर है, 16 चैप्टर अगेन यहाँ पे आप 9 डेज दे सकते हो, 9 दिन फिजिक्स को दिया तो 9 दिन केमिस्ट्री को भी देना पड़ेगा, तभी तो बैलेंस होगा। अब 9 दिन केमिस्ट्री को देना है, सबसे पहली बात तो एक छोटा सा मैं मुझे खेद है, माफी मांगना चाहूंगा उस चीज के लिए कि हम इस चैनल jr college के ऊपर हम इस साल ट्वेल्थ केमिस्ट्री नहीं ला पाए, क्योंकि हम ऑलरेडी लेट हो चुके थे स्टार्ट करने में। ऑलरेडी हमने जून जुलाई के मंथ में स्टार्ट किया, लोग स्टार्ट करते हैं मार्च अप्रैल में, हमने जून जुलाई में इस चैनल को बनाया jr college को, तो काफी लेट हो चुके थे और सही समय पे टीचर्स नहीं मिले, तो जब लेट हो गया था तो हमने डिसाइड किया हम केमिस्ट्री नहीं लाएंगे, लेकिन बाकी physics, maths one, maths two and biology बहुत बेहतरीन तरीके से हमारे इस चैनल पे jr college पे वीडियोस, सभी वीडियोस लेक्चर बाय लेक्चर चीजें अवेलेबल है।
तो आप देख सकते हो, पढ़ाई कर सकते हो, Jrtutorials पे आपको मिल जाएगा अगर आप ढूंढना चाहते हो तो वहां पे बहुत सारी चीजें मिल जाएगी। तो हम केमिस्ट्री की अगर हम बात करें, केमिस्ट्री का अगर हम ले लें तो यहाँ पे भी सेम अगर 90% का अप्रोच रखोगे तो आपको एटलीस्ट, जैसे मैंने आपको अभी भी बताया कि आपको अगर 90% स्कोर करना है केमिस्ट्री में, ठीक है, 90% मार्क्स निकालने हैं तो आपको एटलीस्ट 14 चैप्टर पढ़ना है आउट ऑफ 16। अब इसमें से अगर आप वेटेज की बात करो तो बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो बहुत अच्छे हैं और ईजी हैं, जैसे सॉलिड स्टेट की मैं बात करूं, सॉल्यूशन की बात करूं, ठीक है ना। फिर अगर मैं बात करूं हमारा जो खासकर ऑर्गेनिक का पार्ट होता है, यहां से अगर आप देखोगे तो हेलोजन डेरिवेटिव ऑफ अल्केन्स, ये सब जो होते हैं ना ये दिखने में हार्ड लगते हैं लेकिन है स्कोरिंग। रिएक्शंस पूछे जाते हैं लेकिन अलग अलग तरीके से घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। चाहे मैं एचडीए की बात करूं, चाहे मैं अल्कोहल फिनॉल इथर की बात करूं, मैं एल्डिहाइड कीटोन्स और कार्बोक्सिलिक एसिड की बात करूं, अमाइन की बात करूं, biomolecules one of the easiest chapter biomolecules, ठीक है ना, पॉलीमर केमिस्ट्री ये कितना इजी चैप्टर है, और ये केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ वाला, ग्रीन केमिस्ट्री वाला। तो ये जो चीजें हैं ना ये इतने ईजी है कि यहां से अगर आप देखोगे ये जो पोर्शन है आपका ये वाला, ठीक है, यहां से 5 4 9 9 6 15 15 और 12 लगभग 27 मार्क्स यहां से आपके हाथ में है। 27 मार्क्स में से एटलीस्ट 20 मार्क्स भी यहां स्कोर कर दोगे, ऊपर में 15 भी मार्क्स स्कोर करते हो तो भी 35 मतलब 50% मार्क्स स्कोर होता है। उन बच्चों के लिए बोला जिनको सिर्फ पास होना या फिर थोड़े से एवरेज मार्क्स निकालने हैं, लेकिन जिनको टॉप करना है तो उनको एटलीस्ट 16 चैप्टर में से 14 चैप्टर पढ़ना है, जो कि आप डिसाइड करोगे कि मुझे कौन सा पढ़ना है। बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जिनके कंटेंट बहुत ईजी होते हैं। फिजिकल केमिस्ट्री की अगर बात ले लो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री ले लो, ठीक है ना, यहाँ पे देखो एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 16 17 18, ये भी कितना इजी चैप्टर है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको बहुत इजी लगेगी, तो आपको कुछ करना नहीं है, बस आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर निकालना है एटलीस्ट पिछले 5 या 6 साल से, उसमें जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं अलग अलग चैप्टर्स में उसको पहले नोट डाउन करो कि भैया ये चैप्टर में से ये पीछा पूछा था, तो उसको निकालो और उसको बाय हार्ट करो, उसको लर्न करो, जितना हो सके न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की कोशिश करो। जो देखो कि पैटर्न क्या है पूछने का, डेरिवेशन पूछता है या फिर न्यूमेरिकल पूछता है तो उसका पैटर्न क्या है, कौन से चैप्टर में से किस तरीके का पूछा है आज तक 5-6 साल से देखो, अगर आपको समझ में आ रहा है तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि यार ये चीज को करना कैसे। और यही चीज आते भी है, रिपीटेड ही आते हैं ज्यादातर। अगर आप देखोगे तो बहुत सारी चीजें रिपीटेड आती है, लेकिन उनका पूछने का तरीका थोड़ा सा अलग हो जाता है, क्योंकि हमको ऐसा लगता है कि यार ये क्वेश्चन नया आया, लेकिन नया क्वेश्चन नहीं आता, बस घुमा फिरा के पूछा रहता है तो हमें समझ में नहीं आता। खासकर केमिस्ट्री, हमेशा से फिजिक्स एंड केमिस्ट्री ये दो पेपर ऐसे होते हैं जो टफ जाते हैं लोगों को। क्यों? क्योंकि उन, उनमें क्वेश्चन इस तरीके से घुमा के पूछ देते हैं कि सामने वाला जज नहीं कर पाता, और वही इंसान जज कर पाएगा जिसका कंसेप्ट क्लियर है, जिसने लेक्चर्स पे ध्यान दिए हैं, जिन्होंने उसका कंसेप्ट समझा है। तो मैं अगेन आपको बार बार बोलना चाहूंगा इस चीज को कि आपको ये फोकस करना है, ठीक है। ओके, अब ये हो गया ट्वेल्थ केमिस्ट्री की बात। चलो अब बात करते हैं मैथ्स की। तो मैथ्स में है 15 चैप्टर। अब 15 में से आ, 7 चैप्टर मैथ्स पार्ट 1 में है और 8 चैप्टर मैथ्स पार्ट 2 में है। तो इसके लिए भी हम लोग 9 डेज देंगे, क्योंकि अगर हर दिन आप एटलीस्ट एक चैप्टर करोगे, एक चैप्टर एक सवा चैप्टर करोगे तो जाके आपका 9 दिन में 15 चैप्टर कंप्लीट होगा, नहीं तो फिर इंपॉसिबल हो जाएगा। तो अगर हम मैथ्स 1 पे आ जाएं, देखो यहाँ पे मैथ्स 1 की बात करें तो मैथ्स 1 भी मैंने ही पढ़ाया है। ट्वेल्थ मैथ्स 1 के बहुत सारे चैप्टर्स मैंने पढ़ाए हैं, मैथमेटिकल लॉजिक, मैट्राइसेस मैंने पढ़ाया है, लगभग नौशाद सर ने ये trigonometric function pair of straight line पढ़ाया है। यहाँ से jr college पे ये पेंडिंग है अभी, जिस दिन ये वीडियो बना रहा हूँ ये पेंडिंग है, लेकिन जैसे मैंने प्रॉमिस किया है कि वो बहुत जल्दी कंप्लीट करा दूंगा, तो ये आपको नौशाद सर ले लेंगे एंड बाकी बचे हुए मोस्ट प्रोबेबली मैं ले लूंगा, नहीं तो हमारे नौशाद सर मैथ्स के एक्सपर्ट है, हमने उनको इसीलिए हायर किया हुआ है क्योंकि मुझे कम समय मिलता है, लेकिन वो बेहतरीन तरीके से पढ़ाते हैं और भी ज्यादा क्वालिटी कंटेंट आपको मिलेगा। तो मैं और नौशाद सर मिलकर आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कर देंगे इस चैनल jr college पे। बट ऑलरेडी जेआर जो ट्यूटोरियल चैनल है उस पर तो आपको पूरा का पूरा कंटेंट मिल मिल ही गया होगा, तो आप जाओ पिछले साल वाले Jrtutorials चैनल पे आप जाके देख सकते हो कि ऑलरेडी कंटेंट प्रेजेंट है। मतलब लेक्चर की तो कमी है नहीं, दोनों चैनल में से किसी चैनल पे चले जाओ आपको मिल जाएंगे कंटेंट। अब आपको एक इंपॉर्टेंट चीज है कि इसमें से पढ़ना क्या, आप देखो सबसे बड़े चैप्टर्स की बात करूं, स्टार्टिंग का दो चैप्टर, ये आठ मार्क्स और ये छह मार्क्स, ये कुल मिला के जो फोर्टीन मार्क्स है ये पूरा का पूरा आपके हाथ में। मैं आपको हमेशा बोलता हूं मैथ्स वन में, मतलब मैथ्स वन का जो पार्ट है इसमें अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो स्टार्टिंग के दो चैप्टर तो बिल्कुल मत छोड़ना। ये ऐसे चैप्टर्स है जो आपको चौदह में से चौदह मार्क्स देके जाएंगे, आठ प्लस छह चौदह होते हैं, चौदह मार्क्स आपको देके जाएंगे। इसके अलावा बात करें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गया, ये एक ऐसा चैप्टर है जो अगेन स्कोरिंग है, लेकिन इस पे आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा। दस मार्क्स आपके हाथ में हो सकते हैं, दस में से एटलीस्ट छह या आठ मार्क्स तो आपके हाथ में हो सकते हैं, लेकिन इस पे केयरफुल होना पड़ेगा। जो भी आपके ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज रेशियो है, जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से फॉर्मूले हैं, उसको आपको थोड़ा समझना पड़ेगा अच्छी तरीके से। जब हमने लेक्चर्स पढ़ाए हैं उसको ध्यान से देखो और उसको जितने एग्जाम्पल्स हो सके प्रैक्टिस करो। अगेन मैं हमेशा बोलता हूं कि प्रैक्टिस इज द की। जितना आप लोग प्रैक्टिस करोगे मैथ्स को, मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसको रट्टा मार के नहीं जा सकता, जिसको दसवीं और ग्यारहवीं में आदत थी मैथ्स को रट्टा मारने की, और हो सकता है कुछ दसवीं के ऐसे भी बच्चे थे जिन्होंने मैथ्स में रट्टा मारा और हो सकता है नाइन्टी मार्क्स निकाल भी लिया, लेकिन वो ग्यारहवीं और बारहवीं में काम नहीं आता। बारहवीं में पूरा फंडा ही अलग हो जाता है। बारहवीं में बच्चा रट्टा मार के अच्छा स्कोर नहीं कर सकता, ये गलत फहमी में मत रहना। बारहवीं एक अलग कंसेप्ट है, तो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। वेक्टर्स की बात करें, यस इट इज टफ, लेकिन फिर भी आप थोड़ा बहुत अगर करके जाते हो तो अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। लास्ट के दो चैप्टर्स लाइंस एंड प्लेन या फिर लीनियर पेयर प्रोग्रामिंग, तो ये कुछ ऐसे चैप्टर है जहां पे अच्छे मार्क्स आप स्कोर कर सकते हो। वही अगर मैं बात करूं मैथ्स टू की, तो मैथ्स टू में भी अगर आप देखोगे, ठीक है, मैथ्स टू आपको नौशाद सर ने पढ़ाया हुआ है, ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस कंप्लीट है Jrtutorials पे भी और इस चैनल jr college पे भी, मतलब दोनों ही चैनल पे आपको मिल जाएगा। Jrtutorials पे पिछले साल पढ़ाया था, jr college पे इस साल एकदम नया फ्रेश वीडियो जो हमारा आ, कौन सा बैच है, वरदान बैच है, उसमें चल रहा है, कंप्लीट हो जाएगा। तो differentiation complete, application of derivative complete, indefinite integration, definite integration, application of definite integration, differential equation, probability distribution भी I guess चल रहा होगा, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन भी हो जाएगा। मतलब सभी चीज ऑलमोस्ट कंप्लीटेड है, बस आपको पढ़ना है। अब इसमें आप देखोगे तो डेरिवेशन और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। नाइन प्लस नाइन एटीन मार्क्स आपके हाथ में है। और वन ऑफ द इजीएस्ट चीजें होता है, मुझे तो मतलब डिफरेंशिएशन से ज्यादा वैसे इंडेफिनाइट इंटीग्रेशन ये ज्यादा पसंद है। तो दस प्लस सोलह, मतलब सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन ये दोनों करके जाओगे तो अठारह प्लस सोलह थर्टी फोर मार्क्स आप यहीं से स्कोर कर सकते हो। और बच्चे कुछ ऐसे होते हैं जो पता नहीं क्यों घबराते हैं डिफरेंशिएशन इक्वेशन और इंटीग्रेशन से। इजी है लेकिन फॉर्मूला का खेल है, जितना हो सके प्रैक्टिस करना। इतने फॉर्मूले से लॉग हो गया, चाहे कोसाइन हो गया, या फिर कोई भी चीजें हो गई, इसके अंदर बहुत सारे अलग अलग एक्सपोनेंशियल वाले अलग अलग चीजें, चाहे वो डिफरेंशिएशन में हो चाहे वो इंटीग्रेशन में हो, लेकिन जो इंसान इसको प्रैक्टिस कर लेगा जितने अलग अलग टाइप के एग्जांपल्स को, उसको बहुत ईजी लगेगा। तो ये देखो स्टार्टिंग के चार चैप्टर आपको स्कोर करके दे देंगे, आपके मैथ्स टू में मार्क्स लाके दे देंगे। लेकिन इसके अलावा जो आपका एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन की बात करें, डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करें, ये चैप्टर ईजी है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, इसको आप अच्छे से कर सकते हो। तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपको फोकस करना पड़ेगा, जितना हो सके लर्निंग पे फोकस करो और प्रैक्टिस करने की कोशिश करो, आपके अच्छे मार्क्स एग्जाम में आ सकेंगे, ठीक है। एंड लास्ट चीज क्या बचा है, बायोलॉजी बचा है। तो बायोलॉजी की अगर बात करें हम लोग यहाँ पे आ गया, हाँ देखो बायोलॉजी की बात करें तो बायोलॉजी के लिए भी हमने नौ दिन दे रखा है, ठीक है, नौ दिन फिफ्टीन चैप्टर है, तो इसका भी सिलेबस अगर हम देखें बायोलॉजी का, कहाँ गया, दिस इज द बायोलॉजी, ठीक है, ये ये पार्ट बायोलॉजी है। तो बायोलॉजी की भी बात करें टोटल पंद्रह चैप्टर है, सबके वेटेज दिए हुए हैं। तो स्टार्टिंग के चैप्टर्स भी इजी हैं लेकिन थोड़े लेंथी है, तो आपको देखो डिसाइड करना पड़ेगा कि आप क्या करना चाहते हो। ये लास्ट के तीन चैप्टर, ये इतने ईजी चैप्टर होते हैं कि आप सोच नहीं सकते। इसको आप सिर्फ एक बार रीड करके चले जाओगे तो भी, इसको ओन लैंग्वेज में आंसर लिखोगे तो भी आपको मार्क्स मिलता है। थ्योरेटिकल प्लस जनरल चीज़ों के ऊपर है, जैसे इकोसिस्टम, एनर्जी फ्लो, ईवीएस वाले चैप्टर है ना ये सब, ठीक है, तो पॉपुलेशन हो गया, ये सब चीज़ के बारे में आपको फोकस करना है, ठीक है। तो बहुत सारे इजी चैप्टर है, प्लांट वाटर रिलेशन की बात करें, प्लांट ग्रोथ की बात करें, ठीक है, ये सब चीजें हो गया। कुछ टफ चैप्टर है जैसे रेस्पिरेशन एंड ये कंट्रोल कोऑर्डिनेशन, इस पे थोड़ा ज्यादा आपको याद करने की जरूरत होती है, चीजों को समझने की जरूरत होती है। इसके अलावा ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज, ठीक है ना, फिर यहाँ पे फूड प्रोडक्शन वाला चैप्टर, ये सब ईजी चैप्टर है, तो इसको आप फोकस कर सकते हो। अभिषेक सर ने पूरा पूरा एंटायर सिलेबस हमारे Jrtutorials पे भी पढ़ा रखा है और jr college पे भी चीजें चल रही है। ऑलमोस्ट मुझे लगता है दस ग्यारह चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं और आने वाले दिनों में jr college पे भी आपको मिल जाएगा। लेकिन अभी तक जो चैप्टर आपको jr college पे नहीं मिल रहा होगा, आप Jrtutorials चैनल पे जाके पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। तो बस इतना ही बोलना चाहूंगा, मन लगा के पढ़ते रहो, ठीक है। अब ये हो गया पूरा सब्जेक्ट्स की बात। अब सब्जेक्ट्स में दो चीजें और है जो हमने नहीं बताया आपको, जो कि है इंग्लिश या फिर हिंदी मराठी। अगर हम बात करें यहाँ पे आप देखो तो nine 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 PCMB को आपने थर्टी सिक्स डेज दे दिया, नाइन फोर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स चालीस में से आपका छत्तीस दिन कंप्लीट हो गया फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायोलॉजी पढ़ने में। अब एडवांटेज उनको होगा जिनका बायोफोकल है, जिनको बायोलॉजी नहीं है, ठीक है, जिनको ज्योग्राफी है, तो ज्योग्राफी में तो वैसे भी आपको कम समय लगता है पढ़ने के लिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। लेकिन जो बचे हुए सब्जेक्ट है, जो जनरल वाले हैं, इंग्लिश के लिए आप दो दिन दे सकते हो, इनफ हो जाएगा। हिंदी मराठी है तो उसके लिए भी दो दिन दे दो लगातार, इनफ हो जाएगा, ठीक है। तो आपको बस इस फेज में, जो फेज नंबर वन जो हम अभी बता रहे हैं आपको, इस स्ट्रैटेजी के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ हार्ड कोर लर्निंग पे अपने भरोसा रखना है। कंसेप्ट जितना हो सके फोकस करना, कंसेप्ट क्लियर रहेगा, ओन वर्ड में भी बहुत सारी चीजें लिख पाओगे, लेकिन कंसेप्ट नहीं पता है, रटा रटाया हुआ चीज शायद भूल जाओगे। तो वीडियोस देखो, कंसेप्ट क्लियर करो, जितना हो सके बाय हार्ट करने पे फोकस करो, याद करने पे फोकस करो। मैथ्स के एग्जांपल्स प्रैक्टिस करो, न्यूमेरिकल्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो भी है उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, डायग्राम्स हो गए, फ्लो चार्ट्स हो गए, उसको ऐसे फॉर्म में याद करो, उसको प्रैक्टिस करके लो डायग्राम्स को फ्लो चार्ट के फॉर्म में, ये सभी चीज को आप अच्छे से लर्न करके लेना है आप लोग को, ठीक है। समझ में आ गया? तो ये था फेज वन। अब हम बढ़ेंगे फेज वन के एक आखिरी पड़ाव पे, जो कि हमारा कि जो दिसंबर जनवरी की मैंने बात की, जो फेज वन की मैंने बात की, जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, हार्ड कोर लर्निंग करना है। तो आप कैसे बिल्डअप करोगे, टाइम टेबल कैसे बनाओगे? तो सबसे पहले आपको टाइम टेबल बनाना है, कैसे बनाना है यहाँ पे आपको मैं थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूं। आपको बिल्कुल अपना समय को वेस्ट नहीं करना, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि सिर्फ चालीस दिन है पढ़ने के लिए, उसके बाद थर्टी डेज आता है रिवीजन के लिए। तो ये जो चालीस दिन है पढ़ने के लिए, इसमें आपके लिए एक एक दो दो घंटा भी बहुत कीमती है। और अगर आप इस समय पे अपने टाइम को वेस्ट कर रहे हो तो शायद कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें जो है वो वेस्ट ही हो जाएगी। तो आपको ये चीज फोकस करके रखना है कि टाइम बिल्कुल वेस्ट मत करना, और आप थ्री डे स्ट्रैटेजी बना सकते हो, क्योंकि आपके पास सब्जेक्ट कितने हैं, main main subject physics chemistry maths biology, चालीस दिन है पढ़ने के लिए। अब आप क्या करोगे, स्ट्रैटेजी बना सकते हो, थ्री डे स्ट्रैटेजी, या फिर किसी को फोर डे स्ट्रैटेजी चाहिए तो आप फोर डे स्ट्रैटेजी बनाओ। क्या क्या होता है ये थ्री डे स्ट्रैटेजी क्या होता है, फोर डे स्ट्रैटेजी क्या होता है? जैसे कि मुझे पता है कि आज तारीख है, मतलब आ, आपको जो ये वीडियो मिल रहा होगा जिस दिन थर्टीन तारीख है, थर्टीन तारीख से आपका स्टार्ट हो रहा है, बराबर। तो थ्री डे स्ट्रैटेजी की बात करो तो समझ लो तीन दिन आप लगातार एक सब्जेक्ट पढ़ लो, फिजिक्स पढ़ लो थर्टीन को, फोर्टीन को फिजिक्स पढ़ लो, फिफ्टीन को फिजिक्स पढ़ लो, चाहिए तो 16 को भी फिजिक्स पढ़ लो। चार दिन आपने लगातार फिजिक्स पढ़ा, आपने चार दिन लगातार फिजिक्स पढ़ा। अब मुझे बताओ ये चार दिन लगातार फिजिक्स अगर पढ़ोगे तो कितने चैप्टर पढ़ लोगे? कम से कम सात चैप्टर पढ़ लोगे। चार दिन में सात चैप्टर पढ़ना पॉसिबल है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि हाँ हर बच्चा पढ़ लेगा, लेकिन जो भी बच्चा ध्यान से पढ़ेगा वो छह या सात चैप्टर पढ़ सकता है। मतलब लगभग पंद्रह सोलह में से आपका फोर्टी परसेंट चैप्टर चार दिन में पढ़ के हो गया। अब फिजिक्स में कितना दिन दिया है हमने, देखो यहाँ पे अगर हम बात करें जो हमारा जो हमने स्ट्रैटेजी बनाया हुआ है, अगर आप देखोगे फिजिक्स में कितना दिन दिया हुआ है, नौ दिन दिया हुआ है। तो नौ दिन में से हमने यहाँ पे चार दिन दे दिया, नौ दिन में से हमने यहाँ पे चार दिन दे दिया, ठीक है ना। सात चैप्टर पढ़ लिया, चार दिन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब बचे हुए कितने हैं, पांच दिन है। तो ये फिजिक्स आपने पढ़ लिया, फिर लगातार आप चार दिन कोई और सब्जेक्ट पढ़ लो, मैथ्स वन पढ़ लो, मैथ्स पढ़ लो, ठीक है ना, मैथ्स पढ़ लो, यहाँ पे मैथ्स आपने पढ़ लिया, ठीक है, मैथ्स पढ़ लिया। फिर अगला केमिस्ट्री पढ़ लो चार दिन, केमिस्ट्री चार दिन पढ़ लिया, ठीक है। फिर अगला वापस से अगर आपको ऐसा लगता है कि यार मुझे फिजिक्स को वापस से पढ़ना पड़ेगा तो तीन दिन यहाँ फिजिक्स पढ़ लो वापस से आके, ठीक है, तीन दिन फिजिक्स पढ़ लिया। बीच में कुछ मन नहीं लग रहा है, चलो यार कुछ इंग्लिश पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं, डर लग रहा है इंग्लिश का, तो एक दिन इंग्लिश पढ़ लिया, ठीक है। फिर वापस आ जाओ, फिर तीन दिन चाहिए तो केमिस्ट्री पढ़ लो, ठीक है। फिर आ जाओ, जनवरी आ गया आपका, फिर जनवरी आ गया, फिर चाहिए तो तीन दिन मैथ्स पढ़ लो, ठीक है, तीन दिन मैथ्स पढ़ लिया। फिर चार दिन आपको लग रहा है तो चार दिन आप वापस से कोई जो सब्जेक्ट बच रहे हैं आपके, क्या बच रहे हैं, देखो फिजिक्स हो गया यहाँ पे, ठीक है, चार चार दिन फिजिक्स, चार पांच छह सात दिन फिजिक्स हो गया, वापस से फिजिक्स पढ़ लो यहाँ पे आके। देखो बायो तो मैंने लिखा ही नहीं ना, बायो पढ़ लो पहले, पांच चार दिन लगातार बायो पढ़ लो। तो ये आपके हिसाब से पढ़ना है, मैं ये चीज सिर्फ बता सकता हूँ आपको, बाकी पढ़ना तो आपको ही है ना, ये चीज तो मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ। चार दिन बायो पढ़ लिया, फिर वापस से आ जाओ फिजिक्स पढ़ लो दो दिन, ठीक है, कितना हो गया फिजिक्स का, इधर तीन दिन हो गया, चार दिन हो गया, पांच छह सात आठ नौ दिन हो गया, तो आपने नौ दिन फिजिक्स यहाँ पे पढ़ लिया। तो इस तरीके से आपको ये पूरा जो आपके पास चालीस दिन है दिसंबर और जनवरी मिला के, उसमें आपको अपने एक कैलेंडर ले लो। मैं तो हमेशा ऐसे ही करता था, मेरे पास एक कैलेंडर होता था, चाहिए तो एक मार्केट से खरीद खरीद के लाओ, पचास रुपए खर्चा करो, मार्केट से कैलेंडर खरीद के लाओ, उसमें कैलेंडर में डेट्स लिखे होते हैं, वो डेट्स के बाजू में लिखो मार्कर से कि आज बारह तारीख है फिजिक्स पढ़ना है, तेरह तारीख फिजिक्स, चौदह तारीख फिजिक्स, पंद्रह तारीख फिजिक्स, लगातार चार दिन फिजिक्स पढ़ो, उसके बाद एक लाइन खींच दो वहां पे। तो उसके हिसाब से हर कैलेंडर को आप अगर आप चिपका के चलोगे आपके ड्राइंग रूम में, या फिर जो जहां पे भी आप पढ़ते हो हॉल में, या फिर जो भी किचन में आप पढ़ते हो, मतलब मैं किचन में पढ़ता था, मेरे पास मुझे वो दिन याद है कि मैं किचन में पढ़ाई किया करता था, चलो वो अलग बात है। तो वो चीज आपके सामने रहेगी, या फिर चार्ट पेपर बना लो इस प्रकार से। तो अगर आप एक टाइम टेबल ऐसा तैयार करोगे तो डेफिनेटली आपके दिमाग में चलेगा कि अच्छा आज फिजिक्स पढ़ना है, क्योंकि अक्सर क्या होता है ना कि बच्चों को पता ही नहीं होता कि मैं आज पढ़ू क्या। जैसे वो उठा सुबह पांच बजे उठ रहा है, अब पांच बजे उठ तो गया, लेकिन वो सोचते सोचते कि मैं क्या पढ़ू, कैसे पढ़ू, कौन सा पढ़ रहा है, कौन सा चल रहा है, ये सब सोचने में एक डेढ़ घंटा वेस्ट कर देता है। और एक डेढ़ घंटा आपके लिए क्रूशियल है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि don't waste your time, precious time, तो ये आपको वेस्ट नहीं करना है। डोंट ओवरलर्न ऑल्सो, ये भी एक कंसेप्ट है। बच्चे बच्चे क्या करते हैं ना, चीजों को याद किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। मैंने आपको बोला कि सिर्फ याद उतना ही चीजें करो जितना आपके लिए जरूरी हो, क्योंकि वैसे भी अगर आप पूरा पढ़ने जाओगे सिलेबस तो आपके लिए पूरा एक साल तीन सौ पैंसठ दिन भी कम है, ये तो सिर्फ चालीस दिन है, ठीक है, जो बचा हुआ दिन है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो जो चीज पढ़ चुके हो वो छोड़ो, जो चीज बचा हुआ है उसको फटाफट से लर्न करो और फिर रिवीजन में आपको पूरा पूरा याद करना पड़ेगा, ठीक है। Focus on the concept, short mode पे पढ़ाई करना। शॉर्ट मोड मतलब क्या, हर चीज एकदम ज्यादा डीप में मत घुसना, क्योंकि अब समय कम है। अब ज्यादा डीप में घुसने लगोगे तो शायद तीन घंटे चार घंटे में आपका एक क्वेश्चन भी लर्न नहीं होगा। समझ में आ रहा है? जो स्लो लर्नर है उसकी बात कर रहा हूँ। कुछ लोग को स्लो याद होता है, कुछ लोग को फास्ट याद होता है, तो आप हमेशा शॉर्ट मोड पे रखो क्योंकि अब समय कम है, जितना हो सके उस पर फोकस करना। तो ये था हमारा पूरा फेज वन का स्ट्रैटेजी, बहुत बेहतरीन तरीके से लगभग 40 मिनट्स में तो यही एक्सप्लेन किया आपको। अब एक इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आपका फेज टू, आ जाओ। फेज टू जैसे मैंने बोला ओनली फॉर रिवीजन, और ये शुरुआत कब होगी, जैसे मैंने बोला कि हम आपके लिए लाएंगे परिचय बैच, तो 20 जनवरी के आसपास से हम आपके लिए लॉन्च कर रहे होंगे, और ये पूरा लगभग आपका एग्जाम 21 को स्टार्ट हो रहा है, मतलब 20 फरवरी तक चलेगा, लगातार 30 डेज, लगातार 30 डेज हम आपको पढ़ाएंगे। टोटल सब्जेक्ट कितना है, चार सब्जेक्ट है, मेन मेन चार, चार सब्जेक्ट है, लेकिन हम बात करेंगे प्लस टू की, जो कि होगा English and Hindi Marathi, English plus Hindi या फिर मराठी। मैं आपको ये भी चीज बताने वाला हूं कि हम कैसे आपको प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले मेन सब्जेक्ट्स की अगर हम बात कर लें, जैसे एक होता है फिजिक्स, एक होता है केमिस्ट्री, एक होता है मैथ्स, एक होता है बायोलॉजी, इसके अलावा एक होता है इंग्लिश और एक होता है हिंदी या फिर मराठी। मैं वोकेशनल या फिर बायफोकल की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि वो हम लोग नहीं पढ़ाते हैं फिलहाल में। आने वाले समय में होपफुली हम लोग कुछ IT या फिर कुछ ऐसी चीजें आपके लिए लेकर आएंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। चलो अब यहाँ पे फोकस करो। तो हमारा फेज टू क्या है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है, जो आपके पास लास्ट का थर्टी डेज है, इसमें इतना अच्छे तरीके से फोकस और रिवीजन कर देना है कि आप सोच नहीं सकते। तो यहाँ पे फिजिक्स है, अब जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर बोलूं तीस दिन में चार सब्जेक्ट पढ़ना है, तो लगभग सेवन के आसपास आया, मतलब हर सब्जेक्ट को अगर हम बात करें थर्टी डेज है और थर्टी डेज में आपको चार सब्जेक्ट ही पढ़ना है, अगर मतलब रिवीजन करना है, रिवीजन की बात हो रही है यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन, नो लर्निंग। लर्निंग जितना था वो फेज वन में हमने कंप्लीट कर दिया जनवरी के स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, जो कितना तारीख है बीस जनवरी तक जो कर दिया वो कर लिया। अब उसके बाद जितना भी टाइम है उसको सिर्फ रिवाइज करना है, तो लगभग होता है सेवन पॉइंट कितना होता है फाइव के आसपास, मतलब साढ़े सात जो है वो दिन मिल रहा है हम लोग को एक सब्जेक्ट पढ़ने के लिए, तो हम सेवन कंसिडर करेंगे, मतलब एक सब्जेक्ट को रिवाइज करने के लिए सात दिन मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मजे की बात देखो, मजे की बात यह है कि ये जो सात दिन है इसको आप बढ़ा सकते हो, कम भी कर सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन योर सब्जेक्ट। जैसे फिजिक्स है, अब फिजिक्स में मेरे को कितना चैप्टर रिवाइज करना है, सोलह चैप्टर को रिवाइज करना है, सिक्सटीन चैप्टर को क्या करना है, रिवाइज करना है। अब सिक्सटीन चैप्टर को रिवाइज करने के लिए मतलब एक दिन, एक दिन मेरे को अगर दो चैप्टर को रिवाइज करना पड़े तो ये पॉसिबल है, क्योंकि ऑलरेडी आपने पढ़ के रखा है उसको, तो बस एक दिन में मुझे दो दो चैप्टर रिवाइज करना है, मतलब मेरे को आठ दिन यहाँ पे काफी है फिजिक्स को पढ़ने के लिए, आठ दिन यानी रिवाइज करने के लिए काफी है। सेम केमिस्ट्री सोलह चैप्टर है, रिवाइज करना है मुझे, इसके लिए भी मेरे को आठ दिन काफी है, ठीक है। मैथ्स की बात करूं टोटल पंद्रह चैप्टर है, अब पंद्रह चैप्टर को मुझे रिवाइज करना है, इसके लिए भी मुझे आठ दिन काफी है। समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्तों, आठ दिन काफी है ना। यहां पे अगर मैं बात करूं और बायोलॉजी की बात करूं, बायोलॉजी की बात करूं तो इसमें मेरे पास सोलह नहीं फिफ्टीन चैप्टर है, फिफ्टीन चैप्टर है रिवाइज करने के लिए, तो इसके लिए भी मुझे आठ दिन काफी है, ठीक है। मतलब हम हर दिन दो चैप्टर को पकड़ के चल रहे हैं, लेकिन ये एट फोर थर्टी टू हो गया, हम लोग दो दिन एक्स्ट्रा आ गए, तो अब इसको कंपनसेट करना है, तो मैं क्या कर सकता हूं, यहां पे मैं एक काम कर सकता हूं, क्या बताओ क्या।
क्या कर सकता हूं यहां पे कि मुझे पता है यार फिजिक्स जैसे सब्जेक्ट में ना मुझे टाइम ज्यादा लगेगा, तो फिजिक्स को तो मैं कुछ कर नहीं सकता, फिजिक्स को आठ दिन देना ही पड़ेगा। लेकिन मैथ्स में मेरे को सिर्फ सॉल्व तो करना है ना, तो मैं मैथ्स में कम दिन ले सकता हूं, तो मैं मैथ्स में सिर्फ छह दिन लूंगा, मैथ्स में मैं छह दिन लूंगा। केमिस्ट्री में सोलह चैप्टर है तो सोलह का सोलह पढ़ने के लिए मुझे टाइम लगेगा, केमिस्ट्री के लिए ज्यादा टाइम लगता है। बायोलॉजी मैं जल्दी कवर कर सकता हूं, तो इसके लिए मैं सिर्फ छह या सात दिन लूंगा। चलो मैं सात दिन की बात, छह दिन की बात करता हूं, बढ़ा देना, ऊपर नीचे कर लेना आपके कैपेबिलिटी के हिसाब से। हो सकता है आपका फिजिक्स बहुत अच्छा पहले से आपने प्रिपेयर कर रखा होगा तो रिवीजन करने में कम समय लगेगा। जिसका कम समय आपने जितना अच्छा पढ़ाई पहले से करके रखा होगा उसका रिवीजन कम लगेगा, जिसका पढ़ाई कम किया है उसका रिवीजन ज्यादा कर दो। तो अगर आप देखोगे एट एट सिक्सटीन, सिक्सटीन और ये बारह अट्ठाईस होता है। इंग्लिश को एक दिन दे दो, हिंदी मराठी को एक दिन दे दो, काफी हो जाएगा इतना। और इस तरीके से आप करोगे तो तीस दिन जो बचा हुआ सिर्फ तीस दिन है आपके पास, ये थर्टी डेज में मतलब एग्जाम, बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने के पहले तक आपका पूरा पढ़ के और पूरा रिवाइज करके हो गया रहेगा। अब आपका जब एग्जाम आएगा, जब आपका एग्जाम आएगा इक्कीस तारीख से आपका एग्जाम जब शुरू होगा, तो इक्कीस के बाद बाईस में है समझ लो, किसी छब्बीस है, जो भी आपके डेट्स है, तो उसमें भी दो दो दिन, एक एक दिन दो दो दिन गैप है ना, तो उसमें भी आपको रिविजन ही करना है। तो वो चीज आप अच्छी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो और कहीं ना कहीं अस्सी टू नाइंटी परसेंट का, का जो सपना है मेरा भी और आपका भी, ये चीज जरूर से अचीव करके दिखा सकते हो। ठीक है, समझ में आ गया तो बस दोस्तों यही था हमारा आज का Strategy Video, जिसमें हमने आपको पूरा डिटेल में, देखो आप 45 मिनट्स हो गए लगातार मुझे बोलते हुए, इतना डिटेल में इतना बेहतरीन तरीके से आपको एक एक चीज बारीकी से मैंने समझाया हुआ है। अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा है तो समझ लेना आप लकी हो, और इस चीज को जब अपने लाइफ में आप प्रैक्टिकली तौर पर इंप्लीमेंट करोगे तो डेफिनेटली इससे फर्क पड़ेगा और अच्छे मार्क्स आप एग्जाम में ला सकते हो। लेकिन मेहनत करना आपके हाथ में, ये तो मैं अपने एंड से बता रहा हूं, लेकिन जब तक इस चीज को आप अमल नहीं करोगे, यानी इसको प्रैक्टिकल तौर पे इसको स्टडी नहीं करोगे, ऐसे पढ़ाई नहीं करोगे, ऐसे स्ट्रैटेजी के साथ, तो शायद अच्छे मार्क्स नहीं आ पाएंगे, कितना भी कुछ कोशिश कर लो। लेकिन अपने एंड से मेहनत करना इज इंपॉर्टेंट, याद करना इज इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो चलो फिर आज के लिए इतना ही। मेरे साथ वादा करो कि धमाका करोगे कि नहीं करोगे, जरूर से कमेंट करके बताना। मेहनत करना है, हमारा साथ तो आपके साथ है ही। रिवीजन वीडियोस हम लेकर आएंगे आपके लिए, लाइव रिवीजन जिसमें बहुत सारी चीजें हम करेंगे, तो बस बने रहना हमारे साथ, प्यार देते रहना। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं ये Strategy Video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, शेयर करो अपने सभी बारहवीं के दोस्तों को, शेयर करके बताओ कि यार ये Strategy Video थोड़ी अलग है, थोड़ी यूनिक है, तो प्लीज उनको बोलो एक बार देखो, भले स्पीड बढ़ा के देखो वन पॉइंट टू फाइव या फिर वन पॉइंट फाइव की स्पीड से, लेकिन देखो जरूर, पूरा कंप्लीट देखना। ठीक है, वीडियो पसंद आया लाइक करो, शेयर करो। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो जरूर से हमारे इस छोटे से jr college channel को जरूर से सपोर्ट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो चलो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.